आज मैं आप सभी लोगों के लिए मीठे पराठे की रेसिपी दिखाने जा रही हूँ, जिसे आप बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है खोया और बिना पिसी हुई चीनी, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब लिया है गेहूँ का आटा, इसे मैंने कुछ देर पहले सान कर रख लिया था। आटे को हमें बहुत ज़्यादा टाइट ना ही ज़्यादा मुलायम रखना है। और अब मैं इसकी बनाऊंगी लोई। आटे में घी या तेल को नहीं डाला है। लोई आप अपनी पसंद के हिसाब से थोड़ी छोटी या बड़ी कर सकते हैं। अब सूखा आटा लगाकर लोई को हल्का सा बढ़ाऊंगी। और अब इसमें डालूंगी खोया और चीनी वाली स्टफिंग। इसे डालने के बाद आप अंगूठे से इसको इस तरह से प्रेस करते हुए बंद कर दें ताकि खोया इसे भरते समय बिखरे नहीं। अब इसी तरह से इसको भी भर लूँगी। तो स्टफिंग को डालने के बाद इसे भी कचौड़ियों की तरह बंद कर दूंगी। अब इसमें लगाऊंगी सूखा आटा और इसे हल्के हाथों से बेलूंगी। पराठे को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। उसी तरह से दूसरे पराठे को भी बनाऊंगी। ये पराठे बहुत ही कम टाइम में और आसानी से बन जाते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं। आपका जब कभी कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसे बना सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम पर पराठे को डाल दिया है और दूसरी तरफ पलटने के बाद इसमें लगाया है रिफाइंड। आप चाहें तो इसमें घी भी लगा सकते हैं और इसे दूसरी तरफ भी पलट दिया है।
पराठे को हमें मीडियम और स्लो फ्लेम करते हुए सेकना है ताकि पराठा खाने में टेस्टी लगे और अच्छी तरह से सिक जाए। घी या तेल आप अपनी पसंद के हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा लगा सकते हैं। तो ये पराठा बनकर तैयार है। और उसी तरह से दूसरा पराठा भी सेक लूँगी। आप भी एक बार इस पराठे को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। स्टफिंग में आप अगर चाहें तो कुटी हुई छोटी इलायची भी डाल सकते हैं और बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी। तो उसी तरह से मैंने ये पराठा भी सेक लिया है। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पसंद आने पर इसे शेयर भी करें। तो सभी पराठे मैंने इसी तरह से सेक लिए हैं। और अब आप देख सकते हैं कि ये पराठा दिखने में कैसा लग रहा है। आप भी इस पराठे को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और आप सभी लोगों के लिए मीठे पराठे बनकर तैयार हैं।